दोस्तों, आप जो ये देख रहे हैं सामने, ये मैंने अंजीर की कटिंग लगाई हुई थी और आप देख सकते हैं ये अंजीर की कटिंग कितने अच्छे से चल गई हैं। रूट आप देखिए कितनी ज़्यादा बन गई हैं और अब ये बिल्कुल तैयार हैं बड़े grow bag में लगाने के लिए। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे फ्री में इस तरह से अंजीर के ढेर सारे पौधे बना सकते हैं। इसकी कटिंग को लगाकर मैं पूरी मेथड बताऊंगा कि कैसी कटिंग लेनी है, किस तरह के जो सॉइल मिक्स में से लगाना है और कितने दिन में ये कटिंग आपकी तैयार हो जाएंगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं terrace and gardening YouTube channel. यदि आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं जब भी इस तरह की वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो जो ये आप अंजीर की कटिंग देख रहे हैं, सबसे पहले तो मैं बता दूं कि इन कटिंग को मैंने लगाने से पहले मेरे garden में लगे हुए अंजीर के पौधे की की थी प्रूनिंग। अब वो anjeer ka paudha कहाँ लगा हुआ है, यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं ये anjeer ka paudha है। इसकी की थी मैंने प्रूनिंग। कैसे, यहाँ से आप देख सकते हैं ये हिस्सा है, ये हिस्सा है, यहाँ से मैंने प्रूनिंग की थी और प्रूनिंग करने के बाद जो इसकी स्टेम बच गई थी उन्हीं की मैंने कटिंग लगाई हुई है। तो वो कटिंग है ये। अब इन कटिंग को बनाने के लिए मैंने लगभग इनकी 10 से 12 इंच की छोटी-छोटी जो है कटिंग बना ली और कटिंग बनाने के बाद मैंने इसकी जो कटिंग है उसके पीछे की तरफ जिसको मिट्टी में दबाया जाता है एक जो है स्क्रैच लगाया। स्क्रैच लगाने से क्या होता है, इसकी रूट बनने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो स्क्रैच लगाने के बाद फिर मैंने इसे लगाया एक थर्माफोम पॉट में, जो कि ये है 8 इंच का ये थर्माफोम पॉट है। इसके लिए मैंने जो सीडलिंग मिक्स का यूज किया, सॉरी जो मिक्स मैंने बनाया है पॉटिंग मिक्स, इसमें मैंने कोकोपीट 50% और 50% गोबर की खाद का इस्तेमाल किया है। मैं देखिए यहाँ पर आपको निकाल कर दिखा देता हूँ, ये है। इस तरह के पॉटिंग मिक्स में कटिंग बहुत आसानी से चल जाती हैं क्योंकि इसमें मॉइस्चर काफ़ी लंबे समय तक बना रहता है और वर्मी कंपोस्ट जो है इसमें न्यूट्रिशन देता रहता है। इसके बाद ये सारी जो मैंने कटिंग थी इसी पॉट में लगा दी और फिर पॉट को कटिंग लगाने के बाद रख दिया है शेडी एरिया में। कहाँ रखा था मैंने? मैंने इस पॉट को रखा था यहाँ पर इन दो पौधों के बीच में। यहाँ पर मैंने इस आ, कटिंग वाले पॉट को रख दिया है। लगभग अभी इसमें 15 दिन बाद इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो गई थी, छोटी-छोटी यहाँ से न्यू सूट बनना शुरू हो गई थी जैसे ये है, और एक महीने में ये कटिंग बिल्कुल तैयार है। इस तरह से आज मैंने इन्हें निकाल कर देखा और निकालने के बाद मुझे मिला ये रिजल्ट, तो बिल्कुल मैं देख के खुश हो गया। बहुत ही अच्छा रिजल्ट है और मैं आपको उठाकर दिखा देता हूँ। तो देखिए कुछ इस तरह से ये जो आ, कटिंग है वो चल गई है और रूट आप देखिए कितनी अच्छी बनी है। अब इन्हें मैं सेपरेट कर दूंगा। सेपरेट करने के बाद इन्हें एक कटिंग को एक grow bag में, जिसकी साइज 15 बाई 15 इंच या 18 बाई 18 इंच हो, इतने बड़े grow bag में आप लगाइए और फिर बहुत जल्दी लगभग 6 महीने के अंदर ही आपको इनसे जो है अंजीर मिलने लगेंगी। कहीं-कहीं तो मुझे अंजीर दिख भी रही थी। तो बहुत जल्दी लगभग छः महीने के अंदर आपको यहाँ से अंजीर तोड़ने को मिल जाएगी। तो इस तरीके से आप जो है अंजीर के पौधे की कटिंग लगाकर इसका नया पौधा बना सकते हैं। अगर आपके पास पौधा है तो आप उसी से बना लीजिए या कहीं से भी इसकी कटिंग ले आइए और लगा लीजिए, बड़े आसानी से चल जाती हैं। तो अंजीर की कटिंग लगाने का ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और इस अंजीर के पौधे की अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वहाँ पर आपको मिलेंगी इसकी ढेर सारी अपडेट। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी gardening.